Hello everyone, welcome to my YouTube channel study time study. This is Dipti Yadav. Guys, मैं अभी आपको एसएससी के थ्रू कंडक्ट होने वाले एग्जाम जैसे कि CHSL, CPO, CGL के previous year English paper solve करा रही हूँ। नेक्स्ट, uh, कुछ दिनों में मैं आपके लिए मैथ्स के भी इसी तरीके से सारे पेपर्स लेके आऊँगी, CGL के, CPO के, CHSL के, ठीक है। बाकी प्रैक्टिस करना आपका काम है, बार बार इसको देखते रहिएगा और आप खुद से पहले अटैम्प्ट किया करिए, उसके बाद हमारा एक्सप्लेनेशन देखा करिए। ओके, तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। Today we will solve English CGL paper which held on 12 August 2017 in morning shift. But before my 19 English previous year papers have arrived on YouTube. If you want, you can also visit them. तो चलिए गाइस, तो आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। Here is your first question, जिसमें हमको एरर फाइंड करना होता है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If it would rain they will not come, no error. अब देखिए यहाँ पे है जो इफ इट वुड, देखिए अगर यहाँ पे फ्यूचर होता है, ठीक है, तो यहाँ पे हमेशा सिंपल प्रेजेंट आता है, बिकॉज ये, अ, पूरा स्ट्रक्चर होता है कि सबसे पहले इफ यानी कि कंडीशनल, अ, सेंटेंस है, ठीक है, इफ इसके बाद आएगा सिंपल प्रेजेंट और सिंपल प्रेजेंट के बाद आएगा फ्यूचर। ओके, उसके बाद क्या आता है, फ्यूचर। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट हो जाएगा हमारा, यानी कि यहाँ, यहाँ पे, सॉरी, फर्स्ट में क्या था, पार्ट ए में एरर था, यानी कि यहाँ पे वुड इरेज हो जाएगा। ओके, क्या हो जाएगा, if it rain they will not come. Okay, next, next है organic pulses are so popular today, मतलब जो ऑर्गेनिक पल्सेज हैं वो आज इतनी पॉपुलर हो गई हैं दैट मैनी पीपल वंडर कि बहुत सारे, बहुत सारे लोग आश्चर्यचकित हैं कि how they ever lived without them. तो देखिए यहाँ पे क्या है, ऑर्गेनिक पल्सेज, ठीक है, यहाँ क्या है, प्लूरल, प्लूरल सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे प्लूरल हेल्पिंग वर्ब आ गई। ओके, बिल्कुल सही है। सो पॉपुलर टुडे बिल्कुल सही है। दैट मैनी पीपल वंडर बिल्कुल सही है, ठीक है। How they ever lived, how they ever lived नहीं, देखिए ये कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे कि एवर, नेवर, ऑलरेडी, गेट, ये अपने पहले हैज या हैव की फॉर्म लेते हैं, ठीक है, या तो हैज आएगा या हैव आएगा, यानी कि, अ, मीन्स प्रेजेंट परफेक्ट लेते हैं, ठीक है। तो how they have ever lived, क्योंकि हैव आएगा अकॉर्डिंग टू दे, ओके, तो यहाँ जाएगा how they have ever lived without them, यानी कि पार्ट सी में एरर था। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमको फिलर्स फिल करना है, चलिए देखते हैं question number third. My father did not approve dash the plan of travelling to Uttarakhand because of bad weather there. Okay, कि मेरे फादर ने है वो अप्रूव नहीं किया मुझे, अ, ट्रैवल करने के लिए उत्तराखंड में, बिकॉज वहाँ के बैड वेदर को देखते हुए, ख़राब मौसम को देखते हुए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है वो कि अप्रूव, अप्रूव नहीं किया, तो यानी अप्रूव के साथ हम लोग को प्रीपोजिशन देखना होगा कि अप्रूव के साथ कौन सी प्रीपोजिशन फिक्स होती है, कि ऑफ होती है या वन होती है या टू होती है या विद होती है। तो अप्रूव के साथ ऑफ प्रीपोजिशन आती है, ठीक है। इसका मतलब होता है कि ऑफिशियल एग्री होना। ओके, चलिए ठीक है, option A is the right answer. Okay, next, next है I settled dash Canada last year. अब देखिए कनाडा, कनाडा, कनाडा एक जियोग्राफिकल एरिया है जो, अ, जो मतलब पूरा कवर होगा, ठीक है। अगर हम लोग अगर एट लगाते हैं तो एट का मतलब होता है कोई ऐसा जियोग्राफिकल रीजन जहाँ पे उसका एग्जैक्ट लोकेशन वहाँ पे पता हो। अब यहाँ पे कनाडा की एग्जैक्ट पोजीशन तो पता नहीं है कि कनाडा के अंदर किस जगह पे रह रहा है। जैसे हम ये कह सकते थे कि I settled in Canada at Ottawa, यानी कि ओटावा वहाँ की राजधानी है, तो एट ओटावा हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पे एट तो नहीं होगा, ओके, इन कनाडा हो जाएगा। इन कनाडा का इनका मतलब होता है हम जिस भी जगह पे हैं वो जियोग्राफिकल रीजन कवर कर रहे हैं, ठीक है। कनाडा के अंदर है, मैं कहाँ है ये कंफर्म नहीं है, ओके। तो हो जाएगा I settled in Canada last year, okay. Next, और ऑफ और ऑन का यहाँ कोई मतलब ही नहीं बनता है, ठीक है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट हम लोग को देखना है सिमिलर वर्ड्स बताने हैं। सबसे फर्स्ट वर्ड है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और है अबेयंश। अबेयंश का मतलब होता है दुविधा, रुकाव या फिर क्षणिक विराम, ठीक है, ये होता है। अब इसका फर्स्ट है, देखते हैं कॉमेंसमेंट। कॉमेंसमेंट मीन्स होता है, कॉमेंसमेंट मीन्स होता है शुरुआत या फिर आरंभ, ओके। परज्योर, परज्योर मीन्स होता है झूठी गवाही देना या झूठी कसम खाना, ओके। नेक्स्ट है कैंडोन। कैंडोन का मतलब होता है माफ करना या क्षमा करना। तो इन तीनों में से कोई भी नहीं है, ओके, नहीं फर्स्ट, नहीं ए, नहीं बी, नहीं सी, यानी कि फोर्थ हमारा सही है। सस्पेंशन, सस्पेंशन मीन्स होता है स्थगन या फिर रोक या फिर विलंब करना, ओके। तो option D is the right answer, okay. Next, next है डॉन्टलेस। डॉन्टलेस का मतलब होता है निडर या फिर निर्भीक, ओके। तो इसका तो आपको साफ दिखाई दे रहा होगा कि ब्रेव हो जाएगा, ब्रेव मीन्स होता है बहादुर, ठीक है। और बाकी के मीनिंग देखिए, वो क्या इंसान का मतलब होता है पागलपन या सनकीपन, ओके, या पागल इंसान, ठीक है। प्लेफुल, प्लेफुल मीन्स होता है मजाकिया या फिर आनंदित, आनंदित इंसान, या फिर बहुत ज़्यादा चपल होता है, शोर मचाता है जो, ठीक है, मतलब ऐसे ही नॉर्मली शोर मचाने वाला, उग्र टाइप का नहीं, नॉर्मली, ओके। तो ये हो जाएगा प्लेफुल। और अगली, अगली मीन्स तो आप जानते होंगे, अ, कुरूप होता है, okay. Next option A is the right answer. Next है, नेक्स्ट है हम लोग को बताना है, अ, ऑपोजिट वर्ड बताना है इसमें, ठीक है, ऑपोजिट बताना है। चलिए देखते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन है क्लंडेस्टाइन। क्लंडेस्टाइन का मतलब होता है गुप्त रूप से या फिर अवैध, ओके। तो देखते हैं इसका कौन सा होगा, एब्रप्ट। एब्रप्ट मीन्स होता है अचानक या फिर एकाएक, यानी कि सडनली, ओके। इलिसिट, इलिसिट का मतलब होता है अवैध या फिर गैर कानूनी, तो दिस इज इसका ये सिनोनिम है, ओके। वेरी, वेरी मीन्स होता है सावधान या फिर चौकन्ना, ओके, या फिर सतर्क, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। ओपन, ओपन मीन्स होता है खुला हुआ या प्रकट करना, ठीक है, खोलना या प्रकट करना, तो क्लैंडेस्टाइन मीन्स गुप्त रूप से, और ओपन मीन्स क्या होता है, आ, खोलना या फिर प्रकट करना, ओके। तो option C is the right answer. Next हो जाएगा इंट्रीपिड। इंट्रीपिड का मतलब होता है निडर या फिर निर्भीक या फिर बहादुर, वही जो अभी ब्रेव का बताया था, ठीक है।
और तो या डोंटलेस, ये सब इसके क्या हो जाएँगे, इंट्रीपिड के सिनोनिम हो जाएँगे। डोंटलेस, ब्रेव, ये सब इसी के सिनोनिम हो जाएँगे, ठीक है। तो इंट्रीपिड मीन्स होता है निडर, निर्भीक या फिर बहादुर। तो फर्स्ट है ग्रीड, ग्रीड का मतलब होता है लोभ, लालसा, लालच, ठीक है। तो ये तो नहीं, काइंड मीन्स दयालु होता है, शाई मीन्स होता है विलाप करना, रोना किसी चीज़ पे, ठीक है। मीक मीन्स होता है कमज़ोर या फिर दुर्बल होना, ठीक है, या डरपोक होना, ठीक है। तो डरपोक, तो ये डरपोक हो जाएगा क्योंकि ये बहादुर है तो ये डरपोक है, ओके। और तो option C is the right answer, okay. Next, next हो जाएगा ईडियम एंड फ्रेजेस। तो ईडियम एंड फ्रेजेस को हम लोग रीड करते हैं, चलिए। तो टू स्टील अ मार्च, इसका मतलब होता है आगे निकलना, okay. To steal a march यानी कि आगे निकलना। तो इसका हो जाएगा to act in foolish way, नहीं किसी फुलिश वे में कार्य करना। टू ब्रेक समथिंग, किसी चीज़ को तोड़ना नहीं। टू आउट साइन नहीं। टू सी या, नहीं, टू आउट साइन हो जाएगा, sorry, option C is the right answer, okay. To outshine, ठीक है, यानी कि आगे निकलना, ठीक है। टू सी या हिडन मीनिंग, ये नहीं होगा, ठीक है, हिडन मीनिंग को देखना ये नहीं होगा, okay. Next, in a jiffy, in a jiffy का मतलब होता है जल्दी में, ओके। तो देखते हैं कौन सा होगा। फॉल टू विन एप्रिसिएशन नहीं, in an in an appreciate manner, ये भी नहीं होगा। Next, something that is done very quickly, यानी कि कुछ बहुत जल्दी में करना, ठीक है। तो this is the right answer, okay. To fall in love ये भी नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा ब्रैकेट पार्ट को हम लोग को इम्प्रूव करना होता है, चलिए करते हैं इसको। After he arrived from office he goes to gym, वह ये क्या है, ये नॉर्मल डेली की आदत, हैबिट बता रहा है उसका, ठीक है। ये मतलब जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है वो एक्शन जो रिपीट होते हैं डेली उनको बताती है और हैबिट भी इंक्लूड करके चलती है कि ये उनकी हैबिट है। और जनरल सेंटेंस को बताने के लिए हम लोग प्रेजेंट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ क्या आफ्टर ही अराइव्ड नहीं होगा, आफ्टर ही अराइव्स, वह ऑफिस से डेली उसका रूटीन है ये कि वह ऑफिस से आता है और उसके बाद जिम जाता है, ओके। तो after he arrives from office he goes to gym, वह जिम से, वह डेली जिम से, ऑफिस से आता है फिर उसके बाद जिम जाता है, ओके। तो option C is the right answer, okay. Next, next, when I first saw Ankit he was playing cricket. अब देखिए when I first saw Ankit यानी कि ये किसमें जा रहा है, पास्ट में जा रहा है, ओके। और तो फिर ही वॉज प्लेइंग क्रिकेट ये भी पास्ट में है, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों सही हैं। जब अंकित उस टाइम पे क्रिकेट खेल रहा था जब मैंने उसको देखा, ओके, तो यहाँ पे हो जाएगा no improvement, option D is the right answer, okay, दोनों ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है best substitute of the word बताना हम लोग को। चलिए देखते हैं थर्टीन नंबर। तो है इसका मेनिया फॉर ट्रैवल, यानी कि मेनिया का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए पागलपन या किसी चीज़ का नशा होना, ठीक है, मेनिया होना उसको मेनिया कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला है ड्रोमोमेनिया, मतलब कि इसका भी मतलब होता है कि यात्रा या घूमने के लिए मेनिया होना, तो option first is the right answer, ठीक है।
Option A is the right answer okay और हाइपोमेनिया मतलब हाइपर होना वो होता है, ठीक है? और मेगालोमेनिया का मतलब होता है अहंकार में पागल होना किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है? और निम्फोमेनिया का मतलब होता है स्त्रियों के लिए पागल हो जाना, है ठरकी टाइप का हो जाता है ना तो उसको बोलते हैं ओके तो option A is the right answer okay next next है one who has suddenly gained क्या है? One who has suddenly gained new wealth power और प्रेस्टीज मतलब वह जो जिसे अचानक वेल्थ पावर और प्रेस्टीज अचानक मिल जाती है, ठीक है? तो उसको हम क्या कहते हैं? ईगोटिस्ट यानी कि घमंडी नहीं इम्पोस्टर मीन्स तो पाखंडी, ढोंगी होता है, ये भी नहीं। स्क्यूलरी मीन्स होता है बर्तन मांजने की जगह या बर्तन मांजने का स्थान या बावर्ची का जो लोग बावर्ची का जो बर्तन मांजने का स्थान होता है उसको कहते हैं स्क्यूलरी, ठीक है? और फिर है परवेन्यू। परवेन्यू मीन्स होता है नई नई दौलत का जिसको घमंड हो जाता है, मतलब नई नई दौलत जिसको मिलता है वो एकदम उसमें चूर हो जाता है, तो परवेन्यू होता है, ठीक है? तो option C is the right answer okay next next है, हम लोग को क्या बताना है? इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है ओके चलिए देखते हैं कौन सा इनकरेक्टली स्पेल्ड है इसमें। सबसे पहला है एक्विसेंस। एक्विसेंस का मतलब होता है सहमति देना या अनुमति या फिर रजामंदी ओके तो A C Q U I E S C E N C E एकदम से सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट है अलाइनेट। अलाइनेट मीन्स होता है विरोधी बनाना या दूर कर देना ओके तो अलाइनेट की स्पेलिंग भी बिल्कुल सही है। बेलिग्रेंट मीन्स होता है युद्धप्रिय या लड़ाकू, ठीक है, ये भी सही है। Sabotage, sabotage S A B O T A G E okay not double B, S A B O T A G E, sabotage means होता है बिगाड़ना या तोड़ मरोड़ देना ओके नेक्स्ट अब नेक्स्ट है sixteen number question, aluminium. A option है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम देखिए यहाँ पे एल, एल्यूमिनियम की ही स्पेलिंग गलत है, ए डबल एल नहीं होगा, यहाँ पे होगा A L okay A L U M I N I U M. Next है बी सिमेट्री। सिमेट्री मीन्स होता है कब्रिस्तान ओके तो इसकी स्पेलिंग अब ऑप्शन ए में ही एरर था, ठीक है, बाकी सारी स्पेलिंग तो सारी ठीक है। रिकमेंडेड, रिकमेंडेड मीन्स होता है आ, किसी के लिए आ, सिफारिश करना, ठीक है, या किसी की प्रशंसा करना, ठीक है। सैटेलाइट, सैटेलाइट मीन्स होता है उपग्रह या फिर अनुगामी ओके नेक्स्ट, नेक्स्ट है पैराजम्बल। अब पैराजम्बल करना है हम लोग को, चलिए देखते हैं। फर्स्ट है it is not bragging about how great you are, यानी कि आप कितने महान हैं के बारे में कहना डींग हाँकना नहीं होगा, ठीक है। ये डींग हाँकना नहीं है कि आप अपने बारे में बताओ कि आप कितने महान हैं, लेकिन सेंटेंस यहाँ से स्टार्ट नहीं है, इसका मतलब इससे पहले कोई सेंटेंस आया हुआ है, ठीक है। It's not about thinking you are perfect because nobody is but knowing that you are worthy of being love and accepted, ठीक है। तो ये भी यहाँ से भी नहीं स्टार्ट होगा, इट्स नॉट अबाउट हो गया, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होगा।
Self esteem is how much you value yourself and how important you think you are. यानी कि आत्मसम्मान यह है कि आप अपने आप को कितना महत्व देते हैं और आप कितना महत्वपूर्ण सोचते हैं, ठीक है। तो कहाँ से? आर से स्टार्ट होगा। सेल्फ एस्टीम मीन्स होता है आत्मसम्मान, ओके। तो ये होता है। तो फिर इसके बारे में आगे बात बोली गई है, ठीक है, कि सबसे पहले आर से स्टार्ट होगा। देखिए आर से कितने ऑप्शन स्टार्ट हो गए हैं, आर से दो ऑप्शन स्टार्ट हो रहे हैं, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी। और देखते हैं इसमें से कौन सा अप्रोप्रिएट होगा, ठीक है। आर के बाद देखते हैं एस पे जाते हैं, आर के बाद फिर हम लोग एस पढ़ते हैं। It's how you see yourself and see about yourself achievement, यानी कि आप अपने आप को कैसे देखते हैं और अपनी अचीवमेंट्स के बारे में कैसा महसूस करते हैं, ठीक है। तो चलिए ये तो नहीं होगा, सेल्फ आर के बाद एस नहीं आएगा, आर के बाद आएगा हमारा, सॉरी आर के बाद एस ही आएगा, क्योंकि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं, ये यहाँ पे आपको आत्मसम्मान के बारे में बता दिया, फिर यहाँ पे आपको बता दिया कि आप अपने बारे को, अपने आप को कैसा देखते हैं, अपने बारे, अपने अचीवमेंट्स के बारे में कैसा महसूस करते हैं, ठीक है। उसके बाद आ गया फिर पी कि आप अपने, आप अपने बारे में जो भी सोचेंगे फिर उसके बारे में आप अपने आप में सोचना कि, तो ये कोई डींग हाँकना नहीं होगा। It is not bragging, bragging means होता है डींग हाँकना, ओके। तो इट इज नॉट ब्रैगिंग है, डींग हाँकना नहीं होगा। About how great you are, कि अपने बारे में सोचना कि आप कितने महान हो, ओके। नेक्स्ट है it is not about thinking you are perfect because nobody is not is but knowing that you are worthy of being love and accepted, ठीक है। मतलब यह सोचने के बारे में नहीं है कि आप परफेक्ट हैं, बिकॉज कोई भी नहीं जानता कि आप प्यार और स्वीकार करने जाने योग्य हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका सबसे अच्छा इसका अरेंजमेंट बनेगा R S P Q, okay, R S P Q, option C is the right answer, okay. Next, next है मोस्ट ऑफ देम, यानी कि मोस्ट ऑफ देम यानी कि इस, इससे पहले किसी के बारे में बताया गया तभी मोस्ट ऑफ देम आया है, ओके। फिर है नेक्स्ट क्रूड मिनरल ऑयल, हाँ ये यहाँ से बिल्कुल हो सकता है कि क्रूड मिनरल ऑयल है, comes out of the earth, ज़मीन से बाहर आता है, as a thick brown, as a thick brown और black liquid with a strong smell, एक स्ट्रॉन्ग स्मेल के साथ थिक ब्राउन लिक्विड के रूप में या फिर आ, क्या कहते हैं ब्लैक लिक्विड के रूप में, ठीक है, बाहर आता है ये, ओके। तो फिर यहाँ से क्यू से स्टार्ट होगा, देखते हैं क्यू से कितने ऑप्शन स्टार्ट हो रहे हैं। क्यू से दो ऑप्शन स्टार्ट हो रहे हैं, क्यू पी आर एस या Q R P S, okay. तो क्यू के बाद देखिए आर आता है या एस आता है, देखिए चलिए देखते हैं। क्यू के पढ़ लिया हमने, उसके बाद R, it is a complex. अब देखिए क्या है ये, देखिए मिक्सचर के बारे में बताया कि वो किस तरीके से बाहर आता है, ओके, क्रूड मिनरल ऑयल का। फिर it is a complex mixture, क्योंकि बाहर आता है तो और मिनरल ऑयल, तो मिनरल ऑयल के लिए इट, इट आया गया, दिखाया गया है, और स्ट्रॉन्ग मिक्सचर, यही एक स्ट्रॉन्ग मिक्सचर होता है, ठीक है। तो यानी क्यू के बाद आर अप्रोप्रिएट है, ओके। तो देखते हैं it is a complex mixture of many different substances Each with its own individual qualities ये प्रत्येक जितना मिक्सचर होता है उसमें अलग अलग सबस्टेंस होते हैं, ठीक है? डिफरेंट डिफरेंट सबस्टेंसेज होते हैं, पदार्थ होते हैं। Each with its own individual qualities और प्रत्येक की अपनी अलग अलग क्वालिटी होती है ओके उसके बाद क्यू के बाद आर आया है आर के बाद देखिए क्या है क्यू के बाद आर आर के बाद पी आएगा, ठीक है? पी को रीड करते हैं। Most of them are combine combination of hydrogen and carbon in varying proportion. देखिए, जो उनमें से बहुत सारे क्या होते हैं, कॉम्बिनेशन होते हैं, किसका? हाइड्रोजन का और कार्बोजन कार्बन का, ठीक है? बेरिंग प्रोपोर्शन जिनका अलग अलग अनुपात होता है, ओके? फिर उसके बाद क्या आ जाएगा? ऐसा आ जाएगा। Such hydrocarbons are also found in other forms. ऐसे हाइड्रोकार्बन है वो अदर फॉर्म्स, अदर रूपों में भी पाए जाते हैं, ठीक है? Such as bitumen, asphalts and natural gas में, बिटुमिन के रूप में और एसफेल्ट के रूप में और नेचुरल गैस के रूप में, ओके? तो यहाँ पे हमारा सबसे अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा होगा? Q R P S, option D is the right answer, okay? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है एक्टिव पैसिव बताना है हम लोग को। चलिए देखते हैं। He shall have bought a car, वह एक कार खरीद के लाएगा, ठीक है, या ला चुका होगा। अब देखिए यहाँ पे ला चुका होगा यानी कि क्या है, ये एक इमेजनरी सेंटेंस हो गया ये। तो जब इसका हम पैसिव बनाएंगे इमेजनरी का, तो सेल का सेल, सेल नहीं रहेगा, शुड हो जाएगा, या फिर जो भी ए, कार के अकॉर्डिंग यहाँ क्या आ जाएगा, वुड आ जाएगा। सबसे पहले तो वुड आएगा और उसके बाद बाई हिम आ जाएगा। देखते हैं किस में है ये। ऑप्शन ए में वॉज दिया हुआ है, बी में भी वॉज है, सी में बिल है, फोर्थ में वुड है। तो would have been a car would have been bought by him, option D is the right answer, okay. Next, next है डायरेक्ट इनडायरेक्ट। चलिए देखते हैं। The teacher said to the student have you bought, have you brought your lunch. Teacher ने स्टूडेंट से कहा क्या तुम अपना लंच लेकर आए हो, ठीक है। तो ये किस में है हमारा सेंटेंस, प्रेजेंट परफेक्ट में है। इसका मतलब किस में जाएगा, पास्ट परफेक्ट में जाएगा, ओके। तो चलिए देखते हैं कौन सा था स्टूडेंट। और दूसरा क्या है यहाँ पे इंटेरोगेटिव सेंटेंस है ये, ठीक है। तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस के लिए यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे इंटेरोगेशन वर्ड तो लिया नहीं गया है, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट है, तो इसका मतलब यहाँ पे जो कंजक्शन आएगा वो इफ या वेदर आएगा, ओके। तो चलिए देखते हैं किस में है ये। The students was asked by, was asked by नहीं, गलत है ये तो, ठीक है। चलिए दूसरा, the student asked the student, the teacher asked the students if he would be bringing his lunch. तो if he would be bringing his lunch नहीं, ब्रॉट his lunch होगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी भी रॉन्ग है, okay. Next, नेक्स्ट है the teacher asked the student if he had brought his lunch, बिल्कुल सही है। देखिए यहाँ पे the teacher asked the student if conjunction बिल्कुल सही है, ही हैड यानी कि पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा, brought his lunch, option C is the right answer. Okay, next, next है क्लोज टेस्ट। क्लोज टेस्ट को हम लोग को रीड करना है, चलिए देखते हैं। Children need to be taught the importance of hygiene early so on that it becomes a dash. देखिए इसका मतलब है कि बच्चों को सिखाया जाना चाहिए स्वच्छता के महत्व पर, ताकि वो जल्दी ही यह उनकी क्या बन जाए, जो भी इसमें होगा। Childrens are the most dash to hygiene related disorder like skin issues, rashes, infection, wounds E T C. Children हैं जो वो जल्दी ही इन सब चीज़ों से प्रभावित हो जाते हैं, जैसे रैशेज से, इन्फेक्शन से, बाउंड्स से, ठीक है, फोड़े फुंसी से। Teach them early on about what to dash teach them that talking a few dash measures to prevent infections and disease is dash. Okay, चलिए ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Importance of hygiene early on so that it becomes a habit, क्या होगा, हैबिट होगा, नीड होगा, काइंड होगा या फिर रेगुलर होगा। तो ये काइंड मीन्स क्या होता है, दया होती है, ठीक है। रेगुलर मीन्स होता है लगातार जो हम लोग डेली करते हैं, ठीक है, रेगुलर होना, ठीक है। हैबिट ये उनकी आदत बन जाए, उन लोगों को, बच्चों को सिखाया जाना चाहिए कि स्वच्छता के महत्व पर उनको सिखाया जाना चाहिए, जिससे साफ सफाई करना उनकी एक आदत बन जाए। ओके, तो यह क्या, क्या हो जाएगा, option B is the right answer. Okay, next, next है children are the most dash to hygiene related disorder like skin issues और, और रैशेज वगैरह। तो देखिए इसमें इनोसेंट, इनोसेंट तो आप जानते हैं, इनोसेंट तो निर्दोष होता है, ठीक है, तो इसमें इनोसेंट यहाँ इसका कोई मतलब नहीं है। प्लायबल मीन्स होता है कोमल, बच्चे बहुत कोमल होते हैं। रिस्पॉन्सिबल उत्तरदायित्व तो, उन, होता है उनके ऊपर नहीं। ससेप्टिबल होते हैं, यानी कि जो बच्चे हैं वो बहुत संवेदनशील होते हैं, ठीक है, कि इसीलिए उनको हाइजीन रिलेटेड डिसऑर्डर है बहुत जल्दी हो जाते हैं, जैसे कि स्किन इशूज, रैशेज या फिर बाउंड्स। ओके, तो option D is the right answer. Okay, next, next है teach them early on about what to dash. अब देखिए इसमें क्या हो जाएगा, उनको जल्दी ही हमें सिखाना चाहिए कि उनको किन चीज़ों से क्या होना चाहिए, किन राइट मीन्स सही होना, रीड मीन्स पढ़ना या लर्न मीन्स सीखना, क्या करना चाहिए, अवॉइड मीन्स बचना, उन्हें किन चीज़ों से बचना चाहिए, व्हाट टू अवॉइड, ठीक है, option A is the right answer. Okay, next, next है teach, teach them that talk taking a few that dash measures, मतलब उन लोगों को कह, बचाना कहना चाहिए कि उन, उन्हें किस चीज़ों से एहतियात बरतनी चाहिए, यानी कि बचना चाहिए, सावधानी लेनी चाहिए। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, साइंटिफिक तो नहीं होगा, क्या हो जाएगा, प्रीकॉशनरी, यानी कि इसका मतलब होता है एहतियात बरतना या सावधानी पूर्ण कोई काम करना, सतर्कता बरत, बरतना, ठीक है, तो option B is the right answer. Okay, next, next है to prevent infections and disease is, क्या रोकने के लिए, इन्फेक्शंस, डिसीज इज क्या है, ऑप्शनल, ऑप्शनल मीन्स होता है वैकल्पिक है, ठीक है, सेकेंडरी मीन्स दूसरा, वॉलंटरी मीन्स होता है स्वैच्छिक है, और इम्पेरेटिव मीन्स होता है अति आवश्यक है। उनको यह बताना, उनको यह बताना अति आवश्यक है कि उनको इन सबसे बचना चाहिए, किससे, इन्फेक्शन से और डिसीज से। ओके, चलिए थैंक यू गाइस। अगर हमारा सेशन अच्छा लगा हो तो इसको लाइक एंड शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।